महाराष्ट्र के मालेगांव से एक चौंका देने वाला मामला सामने आया है। यहाँ पर कुछ कॉलोनीज है जिसमें रात को एक शख्स गली गली घूमता है और ये शख्स औरत के कपड़े पहनकर घूमता है। हर दिन ये अलग कॉलोनी में घूमता है और ऐसे वक्त में घूमता है जिस वक्त कोई नहीं होता है। इसे कई एरियाज जहाँ पर सीसीटीवी है उनमें ये ट्रैक तो हो गया, लेकिन इसे अभी तक पकड़ा नहीं जा सका है क्योंकि ये गायब हो जाता है। मालेगांव के इंदिरा नगर, पालेजाव, विट्ठल नगर और डीके कॉलोनीज का ये मामला है। यहाँ के लोगों की शिकायत है कि अर्ली मॉर्निंग जब औरतें नेचर्स कॉल के लिए जाती है तब उन्हें ये शख्स नजर आया और ये अजीब तरह की आवाज़ें निकालकर औरतों को डराने की कोशिश करता है। सबसे बड़ी बात ये भी सामने आया है कि ये व्यक्ति है एक आदमी, लेकिन औरतों के कपड़े पहनता है। सीसीटीवी फुटेज में ये भी देखा गया कि ये आदमी पहले आता है, औरतों के कपड़े चुराता है, फिर चाहे घरों में हो या किसी दुकान से हो। ये औरतों के अंडरगारमेंट्स, ब्लाउज, साड़ी, पेटीकोट, ये सारी चीज़ें चुराता है, ये चीज़ें पहनता है और उसके बाद गलियों में नज़र आता है, कभी किसी गली में तो कभी किसी मोड़ में। इतने समय से लोग बहुत ही दहशत में जी रहे थे कि ये कोई आदमी है या किसी भूत प्रेत का चक्कर है। इन कॉलोनीज़ के सभी लोगों ने इस आदमी को ट्रैप करने के लिए कई जगह सीसीटीवी कैमरा लगाए और उस पर नज़र रखनी शुरू की। ये सीसीटीवी कैमरा में कैद तो हुआ, लेकिन पुलिस की पकड़ में अभी तक नहीं आया है। इसकी हरकतें देखकर लगता है कि ये अपना टेरर पैदा करना चाहता है और ये मुंह से अजीब सी आवाज़ें निकालता है जिससे अर्ली मॉर्निंग में जो औरतें निकलती हैं वो डर जाए। इस व्यक्ति को अभी तक पकड़ा नहीं गया है। ये कौन है, क्या पहचान है, ये पता नहीं चल पाई है। लेकिन सीसीटीवी फुटेजेस में जितने भी वीडियोस आए हैं वो सभी इशारा ये करते हैं कि ये आदमी पहली बात तो अपना टेरर पैदा करना चाहता है और दूसरी बात ये कि हो सकता है ये मानसिक रूप से बीमार हो और इसके चलते ही ये आदमी इस तरह की हरकतें किया करता हो। लेकिन अभी तक कुछ भी कह नहीं सकते। पुलिस इस शख्स को पकड़ने की कोशिश कर रही है क्योंकि कॉलोनीज के लोग डरे हुए हैं।